अस्सलाम अलेकुम आज मैं बना रही हूं सामी कबाब तो मैंने लिए हूं यहां पे दो मुट्टी ऐसा यह दाल लिए हूं चैने के दाल और इसके अंदर मैंने लिए हूं तीम चोग ग्राम चिकन तो इसमें मैंने हटी भी लिए हूं क्योंकि यह उबलेंगा तो हम अपना सबस्देशन काल सकती इसको मैंने दो के साफ करही हूं तो यह बीवा के साथ और मैंने तीम गंटे था याने मैंने भीगा के रख तो मैंने यह देखो मीडों और यह कुछी यह यह कुछ मसाले कुछ यह है दनिया पॉडर एक चमच नम्मा के अपने साबस दालना के चमच और यह है काली मिर्च पॉडर और यह है छाट मसाला और यह है घरम मसाला यह है एक चम्मच अपना नुच्छी पॉडर और यह है अल्दी पॉडर तो मैं भी यह इसे केंजर सब डाल दूँँगे तो यह देखो यह मैं अध्यक्लासुन का पॉडर एक चम्मच डाल दूँगे और मैं इसके अंजर कुछ यह दालूँगी जैसे तीने हरी मिर्च और एक बठाटा और एक कांदा तो मैंने यह भी इसके साथ डाल दूँगे इस सब मिलाना है अपने को और मिलाके मैं अभी आप डाल सकते लेकिन मैं निम्बू अभी नहीं डालूँगी मैं निम्बू यह गलने के बाद डालूँगी कभी कभी क्या होता है निम्बू डालने से बठाटे नहीं गलेंगी तो इसलिए मैं यह बाद में डालती हूँ तो मैं आपको बताते हूँ अभी यह चड़ा के तो यह देखो, मैंने पूरा गला दी, चिकन भी गल गया, बटाटा भी गल गया, दाल भी गल गई, अब इसको मैं पीस के लूँगी, तो अगर आपको अगर गोस काची है, तो आप लिए मेरे घर में कैसा है कि गोस बड़े का नहीं काते है, तो इसलिए मैंने चिकन लिए, अगर आपके यहां अगर बड़े का गोस्ता आते हैं, तो आप गोस्ता बनाओ, तो और भी अच्छा लगेगा, तो मैं अभी इसको पीस के बताती हूँ, तो यह देखो, इसके अंदर मैंने कांदा दाली हूँ, और तोड़ी कोत्यू मिर दाली हूँ, और यह जो आप आम चुर पॉडर भी डाल सकते हैं, तो मैं अभी इसको मिला के सब कबाब बना के आपको दिखाते हूँ, तो यह देखो, माशलल्ला से इतने सारे कबाब बने हूँ, तो इसको क्या करना है आपको, हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के, और कबाब बनाना तो आता है, उ अभी मैं इसको अंडे में पेटके बनाऊंगी तो बताती हूँ, हाँ, लेकिन यह जब आप गुबालेंगे, यह सब को मसाला वसाला डाल के चने के दाल, तो ठंडा होने के बादी पिसना है, अच्छा से ठंडा हो जाए, तो फिर पिसना, तो इस तरह आपका कबाब बन ज आती हो, तो आप मुझे सस्क्राइब करेंगा, और लाइक करेंगा, कमेंड में जरूर जरूर रिखेंगा, मिलती हो आपको बाद में, इस तरह मैं यह अंडे में पेटके इसके अंदर डालेंगे, देखो, माशालला से, इस तरह से आप भी खोटिंग करना, वह अच्छा ल तो देखो, यह मैंने सामी कबाब बनाई, माशालला से बहुत अच्छा बनाए, सोफ्ट और एक्दम रसेली, देखो, माशालला से, देखो, अंदर तक अच्छा पका हुआ है, आप जरूर ट्राइब करेंगा, और सस्क्राइब करना ना बिलेंगा, फिर मिलती हो एक अच् आफिस!